Everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो हम लोगों ने taxonomy का बहुत सारा पार्ट पहले ही कवर कर लिया है। आज हम एक न्यू चीज़ आपको पढ़ाने जा रहे हैं न्यू यूनिट से, जिसका नाम है फिनेटिक्स। ठीक है, तो फिनेटिक्स टॉपिक के बारे में आज हम पढ़ेंगे। Then हम कल, आ, क्लैडोग्राम एंड क्लैडिस्टिक के बारे में पढ़ लेंगे। ओके, तो आज शुरू करते हैं video. अगर चैनल पर न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मोटिवेट करता है हमें बहुत, और कॉमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये video कैसी लगी, और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है, कि उनकी भी हेल्प हो जाए। Now phenetics क्या होता है सबसे पहले पढ़ते हैं। In biology one main method use to classify species into group is known as phenetics. ठीक है, तो बायोलॉजी में एक सबसे महत्वपूर्ण मेथड होता है किसी भी स्पीसीज़ को क्लासीफाई करने का ग्रुप्स में, ठीक है, ग्रुप्स में क्लासीफाई करने का, जिसका नाम है फिनेटिक्स, जिसको कि हम फिनोटिपिक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Phenotypic method. होता क्या है ना कि फिनेटिक मेथड में हम जब भी मान लीजिए दो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, दो ऑर्गेनिज्म है, दोनों ही एक तरीके के दिखाई दे रहे हैं। If two species look similar with each other then either does to any other species they will group together. यहाँ पर होता क्या है ना कि हम मॉर्फोलॉजी की बात करते हैं। सिंपल सी बात समझो कि फिनेटिक्स क्या होता है। फिनेटिक्स हमारे बायोलॉजी में एक महत्वपूर्ण एक क्लासीफाई किसी भी स्पीसीज़ को ग्रुप में क्लासीफाई करने का एक तरीका है, जिसमें हम मॉर्फोलॉजिकली, ठीक है, इसको याद रखना, मॉर्फोलॉजिकली, यही टर्म ना याद रखोगे, यही मैजिक टर्म है यहाँ का, मॉर्फोलॉजिकली, मॉर्फोलॉजी बेसिस पे हम किसी भी स्पीसीज़ को ग्रुप में क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए ये है आपका वॉल्फ और ये है आपका डॉग और ये है आपकी डॉल्फिन। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों में से सिमिलर कौन दिखाई दे रहा है, तो आप क्या कहोगे कि भाई ये जो हमारा वॉल्फ है और जो डॉग है वो दोनों ही क्या है, एक दूसरे से सिमिलर है। तो फिनेटिक्स के हिसाब से हम इन दोनों को एक ग्रुप में रखेंगे। लेकिन क्या ये जो डॉल्फिन है वो इन दोनों की तरह दिख रही है? तो नहीं भाई, ये डॉल्फिन इन दोनों की तरह नहीं दिख रही है, तो ये अलग ग्रुप में चली जाएगी। तो यहाँ पर होता क्या है कि बस हमने देखा और हमने क्या कर दिया, क्लासीफाई कर दिया। इंट्रोडक्शन में आप थोड़ा बहुत पढ़ लो कि क्या क्या कैसे कैसे हुआ था। Phenetic classification came into being in the year 1763। 1763 में pheneticclassification आया था। सबसे पहले इसको किसने दिया था? माइकल एडनसन ने। ठीक है, माइकल एडनसन ने दिया था। It is a type of classification which is based on the overall similarity of the organism. कितना सिमिलर है दो ऑर्गेनिज्म के बीच में, कितनी सिमिलैरिटी है, इस बेसिस पे जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो हम उसे फिनेटिक्स कहते हैं। It came in an era, ये उस टाइम पर आया था जब एडवांस मेथड एंड टेक्नोलॉजी नहीं हुआ करते थे। ठीक है, नहीं हुआ करते थे। This type of classification groups were made based in a single और फ्यू ऑब्जर्वेबल कैरेक्टर ईजिली ऑब्जर्व। मतलब ये उस टाइम पर, देखो यहाँ पर बोलने का यही मतलब था कि ऐसा मैं आपको बता रही हूँ कि फिनेटिक्स उस टाइम पर आया था जब ना बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ था, बहुत एडवांस टेक्निक नहीं थे। तो हम क्या करते थे कि जब भी, भी हमने वॉल्फ देखा और डॉग देखा, दोनों का जो स्ट्रक्चर है वो उनका मुंह सेम होता है, उनकी आंखें सेम होती है, उनकी बॉडी भी सिमिलर होती है, चार पैर होते हैं, पूंछ होती है। तो ये सब जो भी, भी हम ना एक या दो कैरेक्टर हम सेम देखते थे तो हम उसे क्लासीफाई कर देते थे कि ये जो दोनों हैं वो एक ग्रुप में रहेंगे। लेकिन अगर हम बात करें हमारे फिश की, तो क्या वो डॉग और वॉल्फ की तरह क्या वो टेरेस्ट्रियल एनिमल है? नहीं, वो एक्वेटिक एनिमल है। वो किस में रहती है? जल में रहती है, पानी में रहती है। वहीं अगर हम वॉल्फ और डॉग की बात करें तो वो हमारे ज़मीन पर रहते हैं। तो इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, डॉल्फिन को अलग कर देंगे। वॉल्फ, डॉग और डॉल्फिन ये सभी के सभी मैमल हैं, but still only because of the phenetic group हम क्या कर देते हैं, जो हमारे डॉग एंड वॉल्फ है उनको अलग जगह रखेंगे और हमारे जो डॉल्फिन है उन्हें हम अलग जगह रखेंगे। तो यही है फिनेटिक्स का इंट्रोडक्शन था। डेफिनेशन पढ़ लो कि phenetics is a type of numerical taxonomy. ठीक है, न्यूमेरिकल taxonomy पर हम video बना देंगे, बस इतना समझ लो कि न्यूमेरिकल taxonomy का ही एक टाइप है phenetics, where organisms are arranged according to the overall similarity of existing organism based on available character. हमने बता दिया आपको। This type of classification is term at phenetic classification. ठीक है, उसके बाद देखिए गोल क्या होता है भाई फिनेटिक, आखिर हम यूज़ क्यों कर रहे हैं phenetic classification. It provide a convenient general purpose framework for accommodating the diversity of plant and animal. मतलब आपके पास बहुत सारे, ठीक है, आपके पास देखिए ये हमने काफ़ी सारी, ये हमने बना दिया रेड, ठीक है, ये हमारे मान लीजिए कि टेरेस्ट्रियल एनिमल है, ठीक है, येलो वाले, एंड जो हमारे जो रेड वाले हैं they are aquatic animal, ठीक है, और ये है हमारे एरियल एनिमल, ठीक है, जो कि ऊपर उड़ते हैं। ओके, तो these are aerial. तो अब ये बताओ कि अगर इसमें से मैं आपको कोई एक स्पेसिफिक, स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म ढूंढने को बोलूँ तो इसमें आपको टाइम नहीं लगेगा? आपको नहीं लगता इसमें टाइम लगेगा? लेकिन मान लीजिए कि अगर हमने इसको ऐसे बना दिया, क्या कर दिया, एरियल एनिमल को अलग कर दिया, फिर हमने अपने मान लीजिए कि हमने क्या लिया था, अभी तो मैं कंफ्यूज हो गई खुद ही यार मैंने क्या लिया था, ठीक है, मान लीजिए कि ये हमारे एक्वेटिक थे ना रेड वाले, तो हमने इनको एक ग्रुप में रख दिया, ठीक है, फिर ये हमारे येलो वाले जो हैं वो हमारे टेरेस्ट्रियल थे और जो ग्रीन वाले हमारे एरियल थे। तो अब अगर मैं आपसे बोलूँ कि कोई ऑर्गेनिज्म इसमें से ढूंढो तो आपको वही पता है। अगर मान लीजिए कि मैंने बोला कि आप किसी बर्ड के बारे में, एक स्पेसिफिक स्पैरो के बारे में हमने बोल दिया, तो अब आपको वो पिछले की तरह आपको घूमना नहीं पड़ेगा, आपको पता है कि अच्छा यही वाला तो एरियल वाला ग्रुप है तो इसी में हमको कहीं मिल जाएगी। तो इस कॉन कन्वीनियंट के लिए ना, इस कन्वीनियंट और ईजीनेस के लिए हम क्या करते हैं, फिनेटिक्स का यूज़ करते हैं कि अगर हमें किसी स्पेसिफिक जानवर के बारे में पढ़ना हो या फिर किसी भी प्लांट के बारे में पढ़ना हो तो हम क्या करते हैं, फिनेटिक्स का यूज़ करते हैं कि हम उसे ईजिली पढ़ सके विदाउट टाइम वेस्ट किए, ठीक है। उसके बाद देखिए एग्जाम्पल्स अभी हमने आपको ऊपर भी बताया था, बट यहाँ पर भी आपको बता दे रहे हैं। तो for example turtles, lizard and crocodile, इन तीनों के पास ना स्केली टेट्रापॉड्स होते हैं, मतलब कि चार पैर, ठीक है, इनके पास होते हैं और चारों के चारों कैसे होते हैं, स्केली होते हैं, इसीलिए हम इन्हें क्लास रेप्टिलिया में रखते हैं। तो हम मॉर्फोलॉजी मॉर्फोलॉजिकली ही तो देख रहे हैं ना, अब आप पैर देखने के लिए अंदर तो नहीं उसकी बॉडी में घुस रहे हो ना, आप ऐसे ही देख ले रहे हो पैर, लेकिन इन सभी के पैर जो होते हैं वो स्केली होते हैं, तो हमने क्या कर दिया, इनको रेप्टिलिया क्लास में रख दिया। वहीं अगर हम बर्ड की बात करें तो फेदर्ड फ्लायर, इनमें बहुत सारे क्या होते हैं, पंख होते हैं, इसीलिए हमने उनको अलग क्लास दे दी एव्स की, जिसमें सभी पंख वाले, ठीक है, सभी पंख वाले पक्षियों को रखा गया है, जो कि आपका बर्ड, ठीक है। तो ये आपने देख लिया क्लासिफिकेशन कि मॉर्फोलॉजिकली सिमिलैरिटी के बेसिस पे हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो हम उसे फिनेटिक्स बोलते हैं। टेक्निक देखिए, it is a primitive way of classifying organism. ये सबसे ज़्यादा प्रिमिटिव, मतलब एकदम सूक्ष्म, एकदम स्टार्टिंग वाला पॉइंट था क्लासीफाई करने का किसी भी ऑर्गेनिज्म को। However phenetics include the uses of various techniques. ऐसा नहीं है कि प्रिमिटिव था तो इसने कोई टेक्निक ही नहीं यूज़ की, थोड़ा बहुत टेक्निक इसने यूज़ की, जहाँ पर order to build relationship among organism. सबसे पहले तो ऑर्गेनिज्म के बीच में क्या रिलेशनशिप है उसको देखा गया, फिर उन्हें क्लस्टरिंग एंड ऑर्डिनेशन, ठीक है, ये दो टाइप होते हैं, ठीक है, क्लस्टरिंग एंड ऑर्डिनेशन का यूज़ करके are two ways in which organisms undergo phenetic classification. पहले क्लस्टरिंग करते हैं, फिर ऑर्डिनेशन करते हैं। During phenetic classification clustering and ordination of organism take place based on phenotype. उनके फिनोटाइप के फिनोटाइप के बेसिस पे आपने जीनोटाइप एंड फिनोटाइप पढ़ा है ना, जीनोटाइप जब आप जेनेटिक चीज़ें इंक्लूड करते हो और फिनोटाइप मतलब कि जब आप मॉर्फोलॉजिकली चीज़ें यूज़ करते हो, ठीक है, किसी भी चीज़ को क्लासीफाई करने के लिए। तो फिनोटाइप के बेसिस पे यहाँ पर जो टेक्सोनॉमिस्ट या फिर साइंटिस्ट होते हैं वो यूज़ करते हैं। For dozens of characters are analysed before clustering organism. तो एक साथ क्लस्टर, क्लस्टर मतलब क्या होता है कि इकट्ठा कर देना, तो एक साथ बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को इकट्ठा करने के पहले हम लोग डिफरेंट डजन्स ऑफ कैरेक्टर देखते हैं दो ऑर्गेनिज्म के बीच में, तब जा करके हम क्लस्टरिंग करते हैं। Then the representation of these characters are graph, फिर उनका एक ग्राफ बनाया जाता है। This lead to the grouping of organism. उसके बाद फिर इनका ऑर्डिनेशन ग्रुपिंग कर देते हैं और हम बोल देते हैं कि now this is perfect phenetic classification, ठीक है। नाउ फिनेटिक्स जो phenogram देख लो, phenogram क्या होता है उससे पहले डेंड्रोग्राम समझो। डेंड्रोग्राम ऐसा एक स्ट्रक्चर होता है, देखो मान लो ये है ना ऐसा स्ट्रक्चर, ठीक है, अब ये ऐसे चला जाएगा, फिर ये ऐसे चला जाएगा, ये ऐसे चला जाएगा, तो ऐसे ट्री लाइक स्ट्रक्चर को हम अपने बायोलॉजी में डेंड्रोग्राम बोलते हैं। और phenogram क्या है, phenogram एक डेंड्रोग्राम का टाइप है which is based on the phenetic data. Phenogram है तो फिनेटिक डाटा के ऊपर बेसिस होगा, डेंड्रोग्राम पढ़ेंगे तो क्लैडिस्टिक डाटा पे वो बेसिस होगा। तो used in the analysis to show similarity and dissimilarity among specimens और ग्रुप ऑफ स्पेसिमेन, ठीक है। लाइन कॉल्ड फिनॉल लाइन। अब जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ पर आपका बनाया है, ठीक है, हमने ये बनाया है, तो इसमें ना जो आप लाइन बना रहे हो उसको आप फिनॉल लाइन बोलते हो। क्या बोलते हो, फिनॉल लाइन बोलते हो। Draw at the right angle, और ये देख रहे हो यहाँ पर ये बन रहा है आपका राइट एंगल पे, देखो ये भी राइट एंगल है, देखो ये भी राइट एंगल है, ये भी राइट एंगल है, ठीक है। तो राइट एंगल पे बनता है और ये डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है। अब ये ब्रांच एक है ना, ये एक आया ऐसे ब्रांच्ड हो गया, ठीक है। वैसे ये आएगा ब्रांच्ड हो जाएगा, फिर ये आएगा ब्रांच्ड हो जाएगा, तो ऐसे ब्रांचिंग भी इनमें पाई जाती है। रिप्रेजेंट लाइन ऑफ परसेंटेज, और ये जो ब्रांचिंग होती है ये क्या दिखाती है, ये आपकी लाइन ऑफ परसेंटेज दिखाती है कि कितनी सिमिलैरिटीज़ है हमारे फिनेटिक, मतलब कितनी ऑर्गेनिजम्स के बीच में सिमिलैरिटीज़ है, ठीक है। तो ये आपको फिनेटिक या phenogram से आपको पता चलता है। मान लीजिए हमने डॉल्फिन और, अ, डॉग एंड वॉल्फ लिया, तो आपको पता है कि डॉल्फिन हो या डॉग हो या फिर वॉल्फ हो, ये सभी के सभी मैमल हैं। तो आप एक लाइन बनाओगे मैमल के लिए, ठीक है, आपने एक लाइन बना दी। फिर आप राइट एंगल पे डाइकोटोमसली ब्रांच करोगे, ये चला जाएगा एक लाइन जहाँ पर आप देखोगे कि डॉग और वॉल्फ, डॉग और वॉल्फ को एक में रखोगे, ठीक है। ये हो गया डॉग एंड वॉल्फ, एंड ये एक आपका डॉल्फिन हो जाएगा अलग से, ठीक है। ये देखो ये डॉग एंड ये वॉल्फ एंड यहाँ पे आपकी डॉल्फिन आ जाएगी। तो आपने ये बना दिया। बैक देखो कि फिनेटिक्स में कमी क्या हुई कि इसकी वजह से इस क्लासिफिकेशन को नेग्लेक्ट किया गया कहीं ना कहीं। जो मेन ड्रॉबैक था हमारे फिनेटिक्स का वो देखा गया कि there can be misinterpretation of organism into group as only physical visible characters are considered. इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल देते हैं। मान लीजिए कि हमने डॉल्फिन ले लिया, वॉल्फ ले लिया, डॉग ले लिया और रोहू एक मछली ले ली, ठीक है। तो ये बताओ कि अगर हम बस फिनेटिक्स मतलब मॉर्फोलॉजी की सिमिलैरिटीज़ पे देखने जाएँ तो हमें ये पता चलता है कि जो हमारा रोहू मछली है और जो हमारी डॉल्फिन है वो दोनों ही तो एक्वेटिक में रह रहे हैं। जैसे हम वॉल्फ और डॉग को, क्योंकि वो टेरेस्ट्रियल पे रहते हैं, तो हमने उन्हें भाई क्लासीफाई कर दिया उनमें और भी कैरेक्टरिस्टिक देख करके। अगर हम इस बेसिस पे क्लासीफाई करने जाएँ तो हम डॉल्फिन एंड रोहू मछली इन दोनों को भी तो एक में क्लासीफिकेशन कर सकते हैं ना, क्योंकि they both live in the aquatic life, ठीक है, एक्वेटिक में रहते हैं ये। तो यहाँ पर मिस इंटरप्रिटेशन हो जाता है। हालाँकि जो डॉल्फिन है वो मैमल है, डॉल्फिन क्या है, वो मैमल है, क्योंकि अगर हम इस बेसिस पे बस फिनेटिक्स पे करने जाएँ तो मिस इंटरप्रिटेशन हो सकता है। डॉल्फिन को हम अपने पाइसेस वाले क्लास में भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर फिनेटिक्स में मिस इंटरप्रिटेशन होने की बहुत ज़्यादा चांसेस होती है। This could give a false result during the classing, uh, classical clustering process. ये क्लस्टरिंग प्रोसेस में बहुत ज़्यादा अड़चन डालेगा भाई, ऑब्वियस सी बात है, गलती होगी तो एक छोटी सी गलती बहुत बड़ा, uh, मतलब एक गलती कर देगा। Therefore in classifying it is important to analyse many method of grouping for accuracy, specially the phylogenetic, uh, data of organism. इसीलिए फाइलोजेनेटिक डाटा ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का हम अभी यूज़ करते हैं ज़्यादातर। और तो आप जानते हो कि नेचुरल क्लासिफिकेशन हो गया, बेंथम एंड हुकर का हो गया, इन सभी का यूज़ करते हैं। फिर आपका एंगलर एंड प्रेंटल हो गया, हचिंगसन हो गया, इन सभी के क्लासिफिकेशन भी आप आगे चल करके पढ़ोगे। So that's all about the today's video and this is all about the phenetics. इसके बाद हम पढ़ेंगे क्लैडिस्टिक, और आपकी फैमिलीज़ भी चलती रहेंगी, फैमिलीज़ को भी हम कवर करते रहेंगे, तो उसके लिए चिंता मत करना आप लोग। और क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं हम एम के लिए, तो ऐसा नहीं है कि वो बस बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर वाले ही सेल बायोलॉजी का क्वेश्चन सॉल्व करें। हम रिकमेंड करेंगे कि आप लोग भी एमसीक्यू के क्वेश्चन सॉल्व करें, क्योंकि जब आप एमएससी का एंट्रेंस दोगे या फिर सीयूईटी दोगे या फिर कोई भी एग्जामिनेशन दोगे तो वहाँ पर सेल जो है उससे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो उसे भी आप जा करके जरूर सॉल्व करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye bye, take care, be happy. Channel को सब्सक्राइब करते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.